पूर्ट जैसा हो जाता है जैसे कोई बीमारी यह नहीं है मेरी शादी शान्तिकुझ में हुई थी मैं तब पहली बार शान्तिकुझ आई थी इससे पहले कभी मैंने शान्तिकुझ का नाम भी नहीं सुना था लेकिन जब से आई हूँ और जब से जुड़ी हूँ ऐसा लगता है कि पिछले कई जन्मों का कुछ रिष्टा है इनसे और वो आप मुझे वापस मौका मिलाए कि मैं इनसे जुड़ू और इनके साथ रहूँ जब से जुड़ी हूँ लग रहा है कोई नया जनम हो गया है बुद्धी पूरी तरीके से बदल चुकी है और हर वक्त ऐसा लगता है कि मुझे सद बुद्धी और देने के लिए मेरा मार्क दर्शन करने के लिए गुरुदेव माता जी दोनों हैं दोनों सदेव मेरे साथ खड़े हैं मेरी हर परिशानी में और मुझे रास्ता दिखा रहे हैं मुझे लगता है कि इनसे जुड़कर ये मेरे जीवन की सबसे बड़ी उपलब्दी है और मैं धन्य हो गई हम लोग काफी दोस्पीडियों से गुरुजी से जुड़ा हुआ हूँ और हमेशा यहां पर आ करके हमको एक अलग सी आनन के अरभूती होती है और गुरुजी का असिरवाद इस समय मिल जाता है हम पूरे परिवार को यही आकर अच्छा लगता है हम लोगों को यहां आने पर ऐसा लगता है इतनी पॉजिटीव तिंकिंग यहां रहती है चेरे पर इतनी खुशी और सायद क्रोध तो आता ही नहीं होगा मुझे यहां सबसे जादा पसंद आया जो था अनुसासन यहां सब कुछ बहुत सिस्टमली हो रहा है बहुत टाइम से हो रहा है बहुत अच्छे धंग से हो रहा है यहां पर जो एकता की भावना देखी है मैंने सबकी अंदर वो बहुत अच्छी लगी भाईचारे का जो स और शॉक्त को सब आने इक निया कि मेरे साथ बहुत कुछ ऐसा हुआ है जो मेरे डूनिया द़ी तो यहां से मुझे भुत कुछ मिला है उसकी नहीं कर सकती है गुरु मेरा भगवान है, मैं उनको सब कुछ मानते हूँ, जो कुछ दिया है उन्होंने ही दिया है और मैं उसमें कुछ बैया नहीं कर सकते कि इनकी कितनी उल्ले को की जा कि वो हम बैया कर सके अपने इन सब्दों में, मैं इस लाइक नहीं परमपूजी गुरुदेव ने नजाने कितने लोगों की पीडाएं दूर किये, कश्ट दूर किये हैं, कितनों को सुख और संतोष पहुचाया है नजाने ऐसे कितने लोग हैं जो अपनी श्रद्धा के साथ शान्ति को जाते हैं और प्रेड़ना लेकर वापिस जाते हैं कितने हैं